Friends, welcome back again Digital Bharti. दोस्तों, आज का video उन लोगों के लिए है जो कि silayi karke kamana चाहते हैं। बहुत सारा काम तलाश लिया इन्होंने, लेकिन इन्हें मिल नहीं रहा। वैसे मैंने ही ऑलरेडी एक video बना रखा है कि किस तरीके से गूगल की हेल्प से आप अपने आसपास ही सिलाई का काम ढूंढ सकते हैं। अगर आपने वो देखा तो आई बटन में जाके देख लेना, लिंक मैं दे दूंगी, ठीक है। आज हम बात करेंगे silayi karke kamane के तरीकों के बारे में। यदि आपको एक सिलाई आती है, आपके हाथों में फिनिशिंग है, तो आप किस तरीके से silayi करके कमा सकते हैं, इन तरीकों के बारे में बताऊंगी। ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा। देखिए, काम ढूंढना सभी का काम है, ढूंढना ही पड़ता है। अगर हमें काम की तलाश है तो काम ढूंढना ही पड़ता है, लेकिन जब तक नहीं मिलता तब तक हम खाली तो बैठ नहीं सकते, हमें कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। तो आज मैं आज कुछ ऐसे तरीकों के बारे में बताऊंगी जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो मेक श्योर video को पूरा ज़रूर देखिएगा, अंत तक ज़रूर बने रहिएगा और इन जो तरीके हैं उनमें से कोई ना कोई तरीका ज़रूर फॉलो करिएगा, उस पर फोकस करिएगा, उस पर वर्क करिएगा, इम्प्लीमेंट करिएगा, तभी आपको जाके सक्सेस मिलेगी। देखिए, कोई भी काम तुरंत ही बड़ा नहीं हो जाता, कहीं से भी तुरंत ही पैसे नहीं आने शुरू हो जाते। आपको धीरे-धीरे मेहनत करनी होती है, धीरे-धीरे अपने बिजनेस को बिल्ड करना पड़ता है, तब जाके आपको पैसे मिलते हैं। तो आज जो तरीके बताऊंगी उनमें से कोई एक तरीका ज़रूर अपनाइएगा, कोशिश करिएगा और इम्प्लीमेंट करिएगा। देखिए, अगर आप कोशिश करेंगे तो सफलता ज़रूर मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को, लेकिन उससे पहले यदि पहली बार मेरे चैनल में आए हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो। तो चलिए पहले हम जान लेते हैं सिलाई करके आप किन किन तरीकों से कमा सकते हो।
सबसे स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए, आज मैं आपके साथ पाँच से छः तरीके बताऊंगी, ठीक है। पहला तरीका ये है कस्टम टेलरिंग का। कस्टम टेलरिंग अगर आप नहीं जानते तो बता देती हूँ, वैसे बहुत सारे लोग जानते होंगे। अगर आपको सिलाई आती है तो आप अपने घर से ही, घर पे ही बैठ के आसपास के लोगों को से फीचर करके कपड़े लेके उनकी नाप के कपड़े बना के उन्हें दे दो, ठीक है। उसके बदले वो उन, आपको पैसे देते हैं। बहुत सारी औरतें या जेंट्स ऐसा करते होंगे, अपने आसपास के लोगों को कपड़े सिल के देते हैं और उसके बदले में उन्हें मनी मिलता है। लेकिन आप ना सिर्फ अपने घर तक ही सीमित मत रहो, आपको ज़्यादा पैसा कमाना है तो कुछ बड़ा सोचना पड़ेगा, बड़ा सोचोगे तभी बड़ा कर पाओगे। तो अगर आपके पास कुछ लोग बन जाते हैं तो आप कोशिश करो कि अपनी एक शॉप डाल लो जो कि रोड के किनारे हो, है ना, जो कि फ्रंट पे हो, लोगों की नज़र पे हो। इससे क्या होता है, आपके कस्टमर बढ़ेंगे, आपकी अर्निंग बढ़ेगी। और यदि आपकी अर्निंग बढ़ने लगती है तो आप वहाँ पे दो चार कर्मचारी रख के अपना एक बुटीक स्टार्ट कर सकते हो। तो ये बहुत ही सिंपल सा तरीका है, घर से शुरू करो और मार्केट तक जाओ, ठीक है ना। तो ये सिंपल तरीका है, अगर आप इसमें इम्प्लीमेंट करते हो तो आपको कहीं भी काम ढूंढने की ज़रूरत नहीं होगी, ऑटोमेटिक काम आपके पास आता है, ठीक है ना। तो ये पहला तरीका था। अब दूसरे तरीके की बात करते हैं, किसी एक चीज़ पे फोकस करो। किसी एक चीज़ पे फोकस करो मतलब बहुत सारी ऐसी वैरायटीज़ हैं अपने आसपास जो कि कपड़ों के द्वारा बनाई जाती है, ठीक है। यदि आप सिलाई करने में माहिर हो, ठीक है, यदि आपको आती है सिलाई करनी, तो आप ना कुछ फ्लावर टाइप से बना सकते हो, डेकोरेशन की चीज़ें बना सकते हो। पर्दे वगैरह ऐसे डेकोरेटेड बनते हैं, आजकल के लोगों की डिमांड बहुत ज़्यादा है। लोग बाग तो अपनी डिमांड पे सजावट कराते कि हमको ऐसे पर्दे लगवाने, ऐसे फूल लगवाने, ठीक है। तो आप ना क्या करो कि किसी एक चीज़ पे फोकस करो, चाहे आप फ्लावर बना सको, फ्लावर ले लो आप, ठीक है, या फिर कोई अच्छे खासे पर्दे बना लो, ठीक है। अब आपको उसमें डिज़ाइनिंग करनी है, जितना डिज़ाइनिंग आप कर सको, जितना आप फिनिशिंग दे सको। अब आपको क्या करना है, इन्हीं बनाई हुई चीज़ों की मार्केटिंग करनी है। तो अब आपको कहाँ संपर्क करना पड़ेगा, उन लोगों से जो कि डेकोरेशन का काम करते हैं, जो कि इंटीरियर डिज़ाइनर का काम करते हैं। आपके आसपास ज़रूर होगा। यदि आप किसी गांव कस्बे से हैं तो आप वहाँ पे टेंट हाउस वगैरह में जाके या फिर कुछ ऐसे डेकोरेशन जगह पे जाके संपर्क कर सकते हो और अपनी कुछ चीज़ें उन्हें दे सकते हो। पहले आप कुछ चीज़ें ही दो, अगर उन्हें पसंद आता है तो वो आपसे डिमांड करेंगे और जब डिमांड करेंगे तो आपका यहाँ पे धीरे-धीरे बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। तो ये दूसरा तरीका है। बात करते हैं तीसरे तरीके की बात की। जो तीसरा तरीके बताऊंगी वो एवरग्रीन है। दोस्तों सिलाई का काम एक ऐसा है जिसके बिना कुछ भी पॉसिबल ही नहीं है, मतलब हमें हमारे बेसिक नीड्स में आती हैं। जो ऐसी चीज़ें आप बनाओ जो हमारी डेली यूजेस में है, जैसे कैरी बैग बना सकते हो आप, आप बैग्स बना सकते हो, बच्चों के बैग्स बना सकते हो। देखते हो कि बच्चे कितने अच्छे अच्छे डिज़ाइन लेने के लिए ज़िद करते हैं, हम खुद ही ऐसा बैग लेना चाहते हैं जो कि हमारे लिए काफ़ी कंफर्टेबल हो। तो अगर आप बना सकते हो तो आप बैग्स बनाओ, एक ही चीज़ पे फोकस करो। देखो कोई भी चीज़ बनाओ, एक ही बनाओ और उसी को में अपनी पकड़ बनाओ, ठीक है। जैसे आप दो चार बैग बना लो, उसके बाद किसी बैग हाउस में जाओ, उसको मार्केट करवाओ, सेल करवाओ, ठीक है। अगर वो सेल होता है, उसकी अच्छी प्राइस मिल जाती है। पहले ध्यान रखना किसी की भी प्राइस इतनी ज़्यादा मत रख देना कि सामने वाला कस्टमर ले ही नहीं, कम प्राइस रखना। किसी भी चीज़ की मार्केट बनानी है ना तो पहले हमें कम से शुरुआत करनी पड़ती है। तो आप क्या करना, उन्हीं बैग्स का कम रेट रखना, वो जैसे ही सेल आउट होने लगेंगे आपको रिस्पॉन्स मिलेगा, दुकानदार ऑलरेडी आपसे बताएगा, तो अगर डिमांड होगी, ठीक है ना, ऑर्डर देगा आपको और आप इस तरीके से अपने बैग का बिजनेस शुरू कर सकते हो। नेक्स्ट जो आइडिया है वो टॉयज़ का है। दोस्तों आपने देखे होंगे कि अब लोग बाग प्लास्टिक के खिलौने से खेलने पसंद नहीं करते, उन्हें दिक्कत होती है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, खासकर बड़े-बड़े लोग, जो कि अपने बच्चों को प्लास्टिक का कोई भी ए, सामान नहीं देना चाहते, वो कपड़े का है ना और सॉफ्ट टॉयज़ देना चाहते हैं। आपने देखे होंगे बहुत सारे ऐसे डॉल्स हैं, बहुत सारे एनिमल्स हैं जो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, जिससे उनके बच्चों को ना रैशेज होते हैं ना ही उनके बच्चों को कोई भी नुकसान होता है। प्लास्टिक की चीज़ें यूज़ करते हैं तो उनको खरोच भी लग जाती, टूट भी जाता है ना, और जो कपड़े के होते हैं काफ़ी सॉफ्ट होते हैं। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अपने बच्चों के लिए स्पेशली टॉयज़ ऐसे लेते हैं जो कि कपड़ों से बने होते हैं, सॉफ्ट टॉयज़ होते हैं। बहुत इजी होता है सॉफ्ट टॉयज़ बनाना और बहुत जल्दी बन जाता है, ठीक है। तो आप ऐसे कुछ टॉयज़ बना सकते हो, अगर आप में फिनिशिंग है, आप कोशिश करो बना सकते हो और उसको सेल आउट करो। देखो मार्केट बनाने के लिए शुरुआत तो करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आप उनको सेल आउट करके अपना बिजनेस ग्रो कर सकते हो। दो चार टॉयज़ बना के अगर आप देख लो उसका रिस्पॉन्स अच्छा है तो फिर आप बना सकते हो। और इसकी छोटी दुकानों से लेके बड़े-बड़े मॉल्स तक में, और इनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा होती है क्योंकि हर व्यक्ति घर में बड़े-बड़े टॉयज़ रखना शुरू कर दिया है। काफ़ी खिलौने होते हैं घरों में, कोई कोई सौ पीस के लिए बनवा के रखता है। तो अगर आप बना सकते हो तो ऐसे सॉफ्ट टॉयज़ भी बना सकते हो, एक अच्छा आइडिया है ये, ठीक है। नेक्स्ट है home use item. Home use item बहुत ही ज़्यादा डिमांडेड है, मतलब बिना इसके तो कोई काम होता ही नहीं है। बेसिक चीज़ें हैं जो कि हम हर व्यक्ति को चाहिए। पिलो कवर्स हो गया, बेडशीट कवर हो गया, आपका फ्रिज कवर हो गया, सोफ़ा कवर हो गया, पर्दे हो गए, या फिर आप कंप्यूटर कवर हो गया, लैपटॉप कवर हो गया, यानी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि होम यूज़ की आइटम है और बेसिक आइटम है जिसकी नीड्स हर व्यक्ति को है। इतनी पॉपुलेशन, इतनी आबादी है दोस्तों, आप अगर इस चीज़ का मार्केट शुरू करोगे ना या फिर इस चीज़ का काम शुरू करोगे ना तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। शुरू में देखिए सबके साथ प्रॉब्लम होती है, कभी भी स्टार्टिंग से ही पैसे नहीं आने लगते, अपना धीरे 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 पैसे आते हैं। और यदि आपने एक अच्छा मार्केट बना लिया ना तो बहुत ही ज़्यादा पैसे मिलने वाले हैं। आप विश्वास नहीं मानोगी, एक महिला थी जो कि छोटे से गांव से बिलोंग करती थी, वो बुनाई करती थी और रूमा देवी उनका नाम था, रूमा देवी। रूमा देवी राजस्थान से शायद बिलोंग करती हैं और जयपुर या राजस्थान से बिलोंग करती हैं। उन्होंने अपने हाथों से बैग बनाना शुरू किया, बैग में डिज़ाइनिंग करना शुरू किया। लेडीज़ों को देखा ना, काफ़ी कढ़ाई किए हुए बैग वगैरह लेती हैं, कढ़ाई किए हुए जूते पहनती हैं। तो उन्होंने क्या किया, रूमा देवी ने कढ़ाई करना शुरू किया और कढ़ाई करने के बाद उन्होंने क्या किया, छोटा सा एक फुटपाथ पे अपने बैग लगाए। जब फुटपाथ में उन्होंने बैग लगाए तो काफ़ी लोगों ने उनके बैग्स को पसंद किया और ख़रीद भी लिए। इससे उनको क्या लगा कि ये बैग बिक रहे हैं, उन्होंने तुरंत ज़्यादा बैग बनाए, फिर प्लेस किया। उसके बाद एक प्रदर्शनी आई, प्रदर्शनी में उन्होंने अपने बैग को सेल आउट किया। तो वहीं प्रदर्शनी में कई फॉरेनर भी आए और उन फॉरेनर ने उनके बैगों को देखा, उन्हें काफ़ी पसंद आए, तो उन्होंने उनको ऑर्डर दे दिया, उन्होंने अप्रोच कर लिया रूमा देवी को काफ़ी बड़ा अवार्ड भी मिल चुका है। अगर आप उनके बारे में नहीं जानते तो इतना इंटरनेट में आप सर्च भी कर सकते हैं। तो एक छोटी सी महिला जो कि पढ़ी लिखी भी नहीं है, वो महिला अगर फॉरेनर लोगों के साथ बिजनेस कर सकती है तो फिर आप क्यों नहीं कर सकते। बस आपको भी प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है, ठीक है, सही रास्ते की ज़रूरत है। तो आप भी अपने हाथों से बनाइए कोई ना कोई चीज़ और उसे सेल करना सीखिए। यदि आपको बेचने की कला आ गई तो आपको सब कुछ आ गया। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं लास्ट में आपको बताऊंगी कि आप सेल कैसे कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारे लोगों के घर में प्रॉब्लम होती है, लोगों से मिलने नहीं दिया जाता, लोगों के पास जाना किसी को पसंद नहीं होता है, या फिर कोई सही से रिस्पॉन्स नहीं करता, ऐसे बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। तो आप अपने बनाई हुई चीज़ों को ऑनलाइन सेल करो। ऑनलाइन का ज़माना है। ऑनलाइन सेल करना मतलब बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं ऐसी जो कि आपके बनाई हुई चीज़ों को बिकवाने में आपकी हेल्प करती हैं। वो कंपनी कौन सी है? अमेज़ॉन का नाम आपने सुना होगा। अमेज़ॉन बहुत ही बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है। इट्से का नाम सुना होगा। इट्से के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है। यदि आपको सिलाई कढ़ाई बनाई कुछ भी आती है तो यहाँ पे ये जो ऐसी साइट है, यहाँ पे आप आपके हाथों के द्वारा बनाई हुई चीज़ों की ज़्यादा डिमांड रहती है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बिकती है। तो यदि आपने अपने प्रोडक्ट को यहाँ पे लिस्ट कर दिया तो ये साइट आपके प्रोडक्ट को बिकवाने में आपको हेल्प करती है और बिना किसी खर्चे के, ठीक है। इसके अलावा मीशो हो गया और फ्लिपकार्ट हो गया, ऐसी बड़ी-बड़ी ई कॉमर्स कंपनियां हैं जो कि आपके हाथों से बनाई हुई चीज़ों को बिकवाने में हेल्प करती हैं, ठीक है। आप अगर बना सकते हो टॉयज़, अगर आप बैग बना सकते हो, मोबाइल कवर आप बना सकते हो, है ना, कुशन कवर बना सकते हो, बेडशीट वगैरह बना सकते हो, तो आप अपने इन चीज़ों को अगर मार्केट में नहीं डाल सकते हो, मान लो आप किसी को कोई दिक्कत जाती है, तो आप ऑनलाइन सेल करने की कोशिश करो। इसके लिए आपको आपके मोबाइल चाहिए होगा, मोबाइल की ज़रूरत होगी और इंटरनेट की ज़रूरत होगी, ठीक है। आप इन बड़ी-बड़ी कंपनियों में सेलर अकाउंट बना लो। अमेज़ॉन में भी बनता है, इट्से में भी बनता है, फ्लिपकार्ट में भी बनता है, मीशो में भी बनता है। सेलर अकाउंट बनवा लो। ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं है इन साइडों में जो कि बिका ना हो, ठीक है। तो आपका डेफिनेटली बिकेगा, चाहे फिर आप कुछ भी बनाओ, चाहे आप पैंट बनाओ, चाहे शर्ट बनाओ, टी शर्ट बनाओ, ब्लाउज बनाओ, दुपट्टा बनाओ, कुर्ती बनाओ, शॉर्ट्स बनाओ, ठीक है, बच्चों के किड्स वियर बनाओ, या फिर मोबाइल बैग बनाओ, कवर बनाओ, हाथों की कढ़ाई की हुई चीज़ों को बनाओ। तो इन सारी चीज़ों को बना के जब आप इन कॉमर्स साइडों में अपलोड करते हो ना, डेफिनेटली सेल आउट होता है और जितना सेल आउट होगा उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा। तो इस तरीके से धीरे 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 आप अपना बिजनेस बिल्ड कर सकते हैं। आप उन महिला से सीखिए जो कि एक फुटपाथ में कभी रोड लगाती थी और सोचिए उन्होंने खुद से स्टार्ट किया और आज उनके ग्रुप में कितने सारे लोग काम करते हैं, उन्होंने कई महिलाओं को काम भी दिया है। तो फिर आप क्यों नहीं कर सकते हो? आप भी कर सकते हो, बस आपको करने की ज़रूरत है। मैंने इन जो तरीकों के बारे में बताया उसमें इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। अगर आप करेंगे तो ज़रूर सफलता मिलेगी। तो I hope आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल हुआ होगा।
हेल्पफुल हुआ है video तो video को एक लाइक ज़रूर कर देना। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ अगले video में एक न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।